है। पाकिस्तानी सेना ने इस साल के अंत तक अपनी सभी मिलिट्री ड्रिल यानी युद्धाभ्यास को रद्द कर दिया है और इसकी वजह है।
पाकिस्तानी फौज ये कहती है कि जी पैसे इल्ले, पैसे हो गए ना, खत्म हो गए पैसे, नो पैसा नो टका। हम कबूल करते हैं कि साहब ये हमने बकवास करी, गजवा फजवा जो भी करते हो, और अब हमारे पास कोई पैसे नहीं है, साफ सीधी बात है, ठीक है। क्राइसिस
<clears throat> टैंक चलने के काबिल नहीं है, ट्रूप्स की मूवमेंट के लिए मेरे पास डीजल नहीं है, ठीक है जी, इस तरह की बातें की थी ना।
तो आप कह रहे हैं कि इंडिया से लड़े, हाँ बेशक। नॉर्मली ऐसा आर्मी चीफ के कोर्ट मार्शल होना चाहिए। और मुझे
की आर्मी दिवालिया हो गई है कि PAK ARMY जिसका कि जो पूरी कंट्री का जो बजट है उसका 20% तो ये अकेले खा जाते हैं। उसके बाद भी इनके पास ना तो खाने के पैसे हैं, ना इनके पास गोली चलाने के पैसे हैं। गोलियां तो चलो है।
और मैं मुझे किसी को ब्लेम नहीं करना, मुझे अपने आप को ब्लेम करना है। जो भी आया उसका नुकसान तो हम ही ने उठाया ना। अब मैं किसी को दूसरे मुल्क को तो।
कर रहा है, ये और कोई देश नहीं कर रहा है। दिस इज आपने खुद अपने ऊपर ये वाला, अ, ये, अ, वार चलाया है। लास्ट।
प्रधानमंत्री मोदी ने एक बार पाकिस्तान के बारे में कहा था कि पाकिस्तान को भारत के हमले की जरूरत नहीं, पाकिस्तान अपनी मौत खुद मर जाएगा। अब वह होता दिख रहा है। पहले तो पाकिस्तान गरीब था, वहां की जनता बेबस और लाचार थी, लेकिन अब पाकिस्तानी सेना भी बेबस और लाचार दिख रही है। जनरल Bajwa ने कुछ दिनों पहले यह कहा था कि भारत के साथ पाकिस्तान अब नहीं लड़ सकता। अब उसी बात को नए सेनाध्यक्ष जनरल मुनीर ने भी दोहराया है। क्या कहा है, सुनते हैं।
रहा है। पाकिस्तानी सेना ने इस साल के अंत तक अपनी सभी मिलिट्री ड्रिल यानी युद्धाभ्यास को रद्द कर दिया है और इसकी वजह है ईंधन। यानी पाकिस्तान के पास अब इतना भी पेट्रोल डीजल नहीं बचा है कि वो उनसे अपनी मिलिट्री ड्रिल को चालू रख पाए। और यही वजह है कि पाकिस्तानी फौज के डीजी मिलिट्री ट्रेनिंग ने एक चिट्ठी लिखकर दिसंबर के अंत तक सभी मिलिट्री ड्रिल रद्द करने का।
पाकिस्तानी फौज ये कहती है कि जी पैसे इल्ले, पैसे हो गए ना, खत्म हो गए पैसे, नो पैसा नो टका, खत्म। Fuel prices in Pakistan are already extremely high at 262 PKR per litre. ये कह रहे हैं कि जी दो सौ बासठ रुपए पर लीटर तेल है, हमारी हवा निकल चुकी है। जिहाद, गजवाए हिंद और फालतू की और बकवास जो हम करते थे, जो हम अलिफ लैला की कहानियां सुनाते थे अपने बच्चे को कि जिहाद फी सबीलिल्लाह, घोड़े पे बैठ कर जाओगे और लाल किले पे सब्ज हिलाली परचम लहराओगे इंशाअल्लाह, ये सब बकवास थी। और हम कबूल करते हैं कि साहब ये हमने बकवास करी, गजवा फजवा जो भी करते हो, और अब हमारे पास कोई पैसे नहीं है, साफ सीधी बात है, ठीक है। Crisis hit nation is reached a standby agreement with IMF, 3 billion की फंडिंग की बात हो गई है और इन्होंने साफ सीधा बोल दिया है कि भैया जो हमारी फौज है, हमारी फौज के पास इतना पैसा नहीं है कि गाड़ियों में तेल डाल दें, ठीक है।
अब जनरल साहब इनके, मैं बता रहा हूं दो महीने के बाद क्या होगा। Pakistani chief of army staff जब घर से दफ्तर जाएगा ना, घर से दफ्तर जाएगा सुबह, तो बस गाड़ी में बैठा होगा, सामने ड्राइवर होगा और पांच सिपाही पीछे से धक्का दे रहे होंगे, क्योंकि तेल होगा नहीं। ये
<clears throat> टैंक चलने के काबिल नहीं है, ट्रूप्स की मूवमेंट के लिए मेरे पास डीजल नहीं है, ठीक है जी, इस तरह की बातें की थी ना।
तो आप कह रहे हैं कि इंडिया से लड़े, हाँ बेशक। नॉर्मली ऐसा आर्मी चीफ के कोर्ट मार्शल होना चाहिए और मुझे अब कहना पड़ेगा, मैं अंदर कमरे में कहती रही हूँ बट मुझे कहना पड़ेगा कि इस तरह नहीं होता। बेशक बेशक।
20-25 सहाफियों को सामने बिठा के आप उनको कह रहे हैं कि PAK ARMY लड़ने के काबिल नहीं है,
इसका मतलब आप दुनिया को बता रहे हैं पच्चीस सहाफ़ी, फिर पच्चीस सहाफ़ियों के पास तो बात नहीं रहती इन the world of India.
जबकि उस वक्त भी हमें यकीन था जब वो ये
कि PAK ARMY जिसका कि जो पूरी कंट्री का जो बजट है उसका 20% तो ये अकेले खा जाते हैं, उसके बाद भी इनके पास ना तो खाने के पैसे हैं, ना इनके पास गोली चलाने के पैसे हैं, गोलियां तो चलो है ही नहीं इनके पास। और अब एक साल के लिए बल्कि दिसंबर 23 तक इन्होंने सीज फायर एक तरह से बोल दिया है कि हम कोई भी मिलिट्री Drill नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि हमारे पास तेल है ही नहीं। अब इनका तो तेल निकल गया एक तरह से, आप समझ
उसका देखिए भारत के ऊपर कोई नहीं असर पड़ने वाला है। We have shown that to you, whether it was, we have shown it to Pakistan, whether it was in response to the Uri attack जो हमारे सर्जिकल स्ट्राइक हुई, या फिर जो आपने पुलवामा में किया उसका जो बालाकोट स्ट्राइक हुई। So you know the fact that uh, Pakistan has nuclear weapons or doesn't, you know that is not any longer a Damocles sword. But as far as the world is concerned, जो वो कहीं किसी उसके हाथ में आ जाए, टेररिस्ट ग्रुप के हाथ में आ जाए, so I think it is to cater to the fact that these uh, nuclear weapons don't uh, fall into
बात यह है कि पाकिस्तानी आर्मी में पांच लाख साठ हजार सैनिक हैं और कुल आठ कॉप्स हैं, जिनमें बीस से तीस हजार सैनिक हैं। ईंधन के अलावा पाक फौज अपनी बिजली और गैस के बिल को भी कम करना चाहती है और यही वजह है कि वो अपने सैन्य खर्चों पर भी लगाम लगा रही है। पिछले वित्त वर्ष में पाकिस्तानी आर्मी ने सरकार से अतिरिक्त फंड भी नहीं मांगा था। यहां तक कि वित्त वर्ष 2021-22 में सेना का बजट राष्ट्रीय बजट के मुकाबले सोलह फीसदी कम।
जज्बे वाली कौम पता है कहां हो? लाहौर में किसी ढाबे के सामने बैठ के ना बिरयानी खाते हुए, चाय पीते हुए, बकवास करते हुए तुम जज्बे वाली कौम हो, और कहीं तुम्हारा जज्बा नजर नहीं आया। अगर तुम में जज्बा होता ना तो तुम्हारा मुल्क गटर में नहीं होता, तुम्हारा मुल्क आसमानों में होता। जज्बे वाली कौम है, फ्रॉड। एक और भाई साहब बहुत बड़ी कॉमेडी हो गई, शहबाज शरीफ ने ऑफर कर दिया भारत को भारत को क्या शहबाज शरीफ ने ऑफर कर दिया? बोला साहब चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर का हिस्सा बन जाओ। उफ, ओ लाला। शहबाज शरीफ ये कह रहा, अबे भिखारी एक बात बताया, उसका नाम है चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर, उसका नाम पाकिस्तान चाइना इकोनॉमिक कॉरिडोर नहीं है। ठीक है, चाइना बड़ा पार्टनर है, चाइना पैसे लगा रहा है, तुम लोग तो एक रुपए नहीं लगा रहे उसमें, तो तुम्हारी क्या औकात कि तुम भारत को ऑफर करो। एक तो भारत उसका हिस्सा इसलिए नहीं है क्योंकि जो हमारा इलाका है वहां से कॉरिडोर आ रहा है। गिलगित बाल्टिस्तान और पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर, जिसको तुम लोग आजाद कश्मीर बोलते हो, वो भारत का हिस्सा है। तो तुम हमसे इजाजत के बगैर वहां से ला रहे हो, तुम तो वैसे ही उसको रिकॉग्नाइज नहीं करते। ठीक है, फिर तुमने ऑफर कर दिया। भाई एक बात बताओ, एक घर है, उस घर का मालिक है और उस घर में एक नौकर काम कर रहा है, ठीक है, या कोई भी एम्प्लॉय वहां पे काम कर रहा है, वो थोड़ा ना उस घर में बुलाएगा किसी को दावत के लिए, वो तो मालिक बुलाएगा। मालिक तो चाइना है भाई, मालिक चाइना है। चाइना
इनका Bajwa जो है उसने खुद बोला था कि हमारे पास तेल के पैसे नहीं हैं, हमारी गाड़ियां जो हैं उनमें जंग लगा हुआ है, तेल के हमारे पास पैसे नहीं है, हम इंडिया का मुकाबला नहीं कर सकते। चलिए ये बात तो हो गई। अब उसके बाद देखिए अब क्या हो गया कि इंडिया के पास भी ऐसी टेक्नोलॉजीज थी कि हम प्रिसिशन जिसको बोलते हैं, हम पिन पॉइंट करते थे कि इस चौकी पे हमने, मिलिट्री की चौकी के ऊपर हमने अटैक करना है, और हम बिल्कुल प्रिसिशन के साथ वहां पहुंचकर इनकी पिछवाड़े में हम लोग बॉम्ब दा-, दागते थे और सारे के सारे बहत्तर हूरों के पास पहुंच जाते थे इनकी आर्मी के लोग। वैसे भी इनकी आर्मी लड़ने वाली तो है नहीं, हमने देख ही लिया था 1971 में ये बेचारे पतलून उतार कर अपने हथियार छोड़कर ये वापस भागे थे और हमने इनको वापस जाने दिया था। चलो एनीवेज वो गलती हमारे से एक बार हो गई, लेकिन इनकी, इनकी ऐसी बेइज्जती है जो ये दुनिया भर ज़िंदगी भर ये भूल नहीं सकते। अब ये क्या हुआ है, अब आप देखिए इनकी कंट्री में हालत क्या है। आर्मी हमारे बॉर्डर के ऊपर पहले हथियार छोड़ चुकी है, अफगानियों के पास जा जाकर ये मिन्नतें कर रहे हैं कि भैया प्लीज़ हमें ना मारो मत और हमारे ऊपर थोड़ा दया करो।
दुनिया का कोई भी समाजशास्त्री हो, अर्थशास्त्री हो या फिर राजनीतिक शास्त्री हो, पाकिस्तान के बारे में यह बता नहीं सकता कि आखिर पाकिस्तान इस हालत में पहुंचा क्यों और इस हालत में पहुंच जाने के बाद भी पाकिस्तानी नेताओं को, पाकिस्तान के सेना के प्रमुखों को यह समझ क्यों नहीं आ रहा है कि पाकिस्तान को अब इससे भी नीचे अगर गिरने दिया जाए तो पाकिस्तान का वजूद ही खतरे में आ जाएगा। पाकिस्तान में पैसे नहीं है, कर्ज किसी तरह आईएमएफ ने दिया तो पाकिस्तान की गाड़ी कुछ दिनों के लिए सांस लेगी, आगे चलेगी। लेकिन इसी बीच पाकिस्तान में जो बजट आया, पाकिस्तान के जजों का जो सैलरी है वह 20% बढ़ा दिया गया। उसी तरह पाकिस्तान के जो एंड ब्यूरोक्रेट हैं उनकी सैलरी बढ़ा दी गई। पाकिस्तान के जो स्पीकर, एमएनए, एमएलए इत्यादि हैं उनकी सैलरी बढ़ा दी गई। आखिर कर्ज मांगकर कौन सैलरी बढ़ाता है? क्या ये लोग जो वहाँ के जजेज हैं, वहाँ के एमएलए हैं, वहाँ के स्पीकर्स हैं, क्या उन्हें इस बात का अंदाज़ा नहीं कि इस रोती बिलखती जो जनता है उन पर टैक्स लगाकर कर्ज लेकर उनकी सैलरी दी जाए? किसी ने बड़ी अच्छी टिप्पणी पाकिस्तानी ने ही की थी कि केवल एक ही चीज़ बच गया कि जो जजेज हैं या फिर पाकिस्तान में जो लोकसभा के स्पीकर और विधानसभा के जो लोग हैं, उन्होंने अपने फ्यूनरल का, यानी मर जाने के बाद उनके लाश को कौन ठिकाने लगाएगा, उस पर कितना खर्च खर्चा लगेगा, उस पैसा का भी जुगाड़ वे पाकिस्तानी खजाने से कर लेते। अब जनरल Bajwa ने कुछ दिनों पहले पाकिस्तानी सेना के बारे में कहा था कि देश की हालत खस्ता होगी तो उसका प्रभाव पाकिस्तानी सेना पर पड़ेगा। अब वह दिखने लगा है। जनरल Bajwa ने कहा था कि भारत के साथ क्या, अब तो तालिबान के साथ भी पाकिस्तानी सेना नहीं लड़ सकती, और वही बात अब इस नए सेनाध्यक्ष ने भी कबूल कर लिया है। और यही कारण है कि पाकिस्तान में जो होने वाले जो रेगुलर मिलिट्री Drill हैं उन्हें 31 दिसंबर तक पैसे के अभाव में कैंसिल कर दिया गया है। तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि क्या हालत पाकिस्तान की आगे होने वाली है। लेकिन दुनिया पाकिस्तान के बारे में सोच रही है, पाकिस्तानी नहीं सोच रहे। आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद। आप अगर हमसे जुड़ा रहना चाहते हैं तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन भी दबा दें ताकि नई वीडियो की जानकारी तुरंत आप तक पहुंच जाए। धन्यवाद। जय हिंद।